Chandrayaan 3 mission की अपेक्षित अवधि समाप्त होने में काफ़ी समय बीत जाने के बावजूद भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि ISRO ने Chandrayaan 3 के बाद मिशन के फिर से जीवित होने की उम्मीद बरकरार रखी है। हालाँकि इसमें अभी तक कोई कामयाबी नहीं मिल सकी है। माना जा रहा है कि जैसे ही Vikram lander और Pragyan rover चंद्रमा की सतह पर सोए, US Space Force Satellite के प्रक्षेपण ने पृथ्वी के ऊपरी वायुमंडल में एक छेद कर दिया होगा। Chandrayaan 3 mission के लैंडर और रोवर को चंद्रमा पर सिर्फ एक चंद्र दिवस के लिए काम करने के मद्देनजर डिजाइन किया गया था, यानी कि लगभग 14 दिन, और वो समय काफी पहले ही बीत चुका है। ऐसा इसलिए है क्योंकि मिशन के इलेक्ट्रॉनिक्स को रात के समय चंद्रमा पर चरम स्थितियों का सामना करने के लिए डिजाइन नहीं किया गया था, जहां तापमान 200 डिग्री सेल्सियस से भी नीचे गिर सकता है और सौर संचालित मॉड्यूल के काम करने के लिए बिल्कुल भी सूरज की रोशनी नहीं है। दिलचस्प बात यह है कि अगर रूस का लूना 25 चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग करने में कामयाब होता तो उसका प्रदर्शन काफ़ी बेहतर होता। रूसी मिशन को प्लूटोनियम रेडियो आइसोटोप डिवाइस के साथ डिज़ाइन किया गया था, जो परमाणु बैटरी जैसा कुछ था। वो परमाणु बैटरी गर्मी उत्पन्न कर सकती है, जो उपकरणों को कम तापमान में भी जमने से बचा सकती है। Chandrayaan 3 mission में ऐसी कोई सुविधा ना होने के बावजूद ISRO को इस पर अब भी उम्मीद है। मिशन के उद्देश्य पूरे होने के बाद अंतरिक्ष एजेंसी ने लैंडर और रोवर के जीवन काल को बढ़ाने का प्रयास करने का मौका लेने का फैसला किया था। उन्होंने सूर्यास्त से थोड़ा पहले सभी उपकरणों को बंद कर दिया और उन्हें स्लीप मोड में डाल दिया। इस बात की थोड़ी संभावना थी कि यदि बैटरियां पूरी तरह से चार्ज होती तो वो चंद्र रात में जीवित रहने के लिए उपकरणों को पर्याप्त गर्म रखने में सक्षम भी हो सकती थी। जब Chandrayaan 3 mission के मॉड्यूल चंद्रमा पर सो रहे थे, तब उसके बहुत करीब कुछ दिलचस्प घटित हुआ। अमेरिकी अंतरिक्ष बल उपग्रह के प्रक्षेपण ने आयन मंडल में एक छेद कर दिया, जो पृथ्वी के ऊपरी वायुमंडल का हिस्सा है। टेक्सास स्थित private space technology firm Firefly Aerospace ने 14 सितंबर को एयरस्पेस के लिए विक्टस नॉक्स उपग्रह लॉन्च किया। स्पेस वेदर डॉट कॉम की रिपोर्ट के अनुसार हम बात करें तो लॉन्च के बाद एक सफ़ेद प्रकाश आकाश में एक बड़े क्षेत्र में फैल गया। इस कोन के फीका पड़ने के बाद हल्की लाल चमक थी, जो रॉकेट द्वारा आयन मंडल में छेद करने के कारण हो सकती थी। आपको बता देते हैं कि अंतरिक्ष अभियान में बड़ी छलांग लगाते हुए 23 अगस्त को भारत का चंद्र मिशन Chandrayaan 3 चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरा, जिससे देश चाँद के इस क्षेत्र में उतरने वाला दुनिया का पहला तथा चंद्र सतह पर सफल सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का चौथा देश बन गया। चंद्रमा पर Chandrayaan 3 के लैंडिंग स्थल का नाम शिव शक्ति पॉइंट रखा गया और 23 अगस्त का दिन राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाया जाएगा। इसी तरह से चंद्रमा की सतह पर जिस स्थान पर चंद्रयान दो ने 2019 में अपने पद चिन्ह छोड़े थे, उसे तिरंगा पॉइंट का नाम दिया गया।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, Channel सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।